आज हम बना रहे हैं मटर पनीर क्विक रेसिपी से कुकर में ढाबा स्टाइल है, बहुत टेस्टी और बहुत अच्छी लगती है अगर आप ऐसे बनाएँगे तो एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा ऐसे बना के। हम ऑयल डाल देंगे, अपने स्वाद अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं आप। एक मोटी इलायची डालेंगे, एक तेजपात और जीरा। देखिए जीरा क्रैकल होने लग गया। अब हम इसके अंदर एक फाइनली चॉप्ड ऑनियन लिया मैंने, वो आप डाल देंगे। गैस को धीरे कर देंगे, तेज़ नहीं रखेंगे, नहीं तो प्याज जलेंगे। इनको अच्छे से हम भून लेंगे। इधर हम टमाटर को मैंने रफली चॉप्ड कर लिया है। इसके अंदर दो मोटी इलायची, छोटा सा टुकड़ा दालचीनी का, दो से तीन लौंग और दो से तीन ही काली मिर्च, ये सब हमने इसमें डाल लेंगे। और थोड़े से मग्स, खरबूजे के बीज जिसको हम कहते हैं, ये एक चम्मच जितने हम इसमें डाल लेंगे और हम इसको पीस लेंगे। ये मैंने पीस लिया है, देखिए रफली। इधर मेरे प्याज भून रहे हैं। इसमें मैं दो से तीन साबुत लाल मिर्च भी डाल देती हूँ। थोड़ी सी कस्तूरी मेथी भी इस तरीके से डाल दूँगी इसके साथ ही। बहुत क्विक रेसिपी है कि आप ऑफिस जाते हैं तो आप सुबह भी इजीली बहुत आराम से बना पाएँगे। एक सीटी में बन जाती है, बस एक ही सीटी लगवानी पड़ती है। एक टेबल स्पून भर के मैं जिंजर और ग्रीन चिल्ली का पेस्ट डाल दूँगी। थोड़ा सा लहसुन डाल दूँगी, हाफ टेबल स्पून। ये देखिए, इसको अच्छे से हिला देंगे और इसको भी हिलाते हुए भून लेंगे। ये देखिए, खुशबू बहुत अच्छी आ रही है। इस तरीके से करके कर लेंगे। ये देखिए, ये भी भुन चुका है। गैस को सिम कर लेंगे। अब मैं टमाटर डाल देती हूँ। तो मैंने साबुत मसाले डाल के टमाटर मैंने पीसा है, इसको मैं डाल देती हूँ इस तरीके से। रेड चिल्ली पाउडर डालूँगी मैं। आप टेस्ट अनुसार थोड़ा कम ज़्यादा कर सकते हैं। हाफ टेबल स्पून हल्दी, जीरा powder three four table spoon, coriander powder one and half table coriander powder ज़्यादा डलता है, वो थोड़ा सा गरम मसाला, सिर्फ इतना सा, क्योंकि साबुत हमने डाला है इसलिए हम ज़्यादा नहीं डालते। किसी भी कंपनी का चाहे तो आप किचन किंग डाल सकते हैं, चाहे तो अवॉइड भी कर सकते हैं। एक टेबल स्पून डाल रही हूँ मैं।
क्योंकि आपने सब कुछ इसके अंदर वैसे डाल दिया है, ये सिर्फ़ टेस्ट के लिए ही है। वैसे भी आप बनाएँगे तो बिना उसके भी स्किप करना चाहें तो कर भी सकते हैं, अगर नहीं है तो। ये देखिए, मसाला भून चुका है, तेज गैस पे हमने भुना है, लेकिन इसको छोड़िएगा मत ज़्यादा देर के लिए, नहीं तो फिर आप कहेंगे कि जल गया, क्योंकि इसके अंदर मग्स डाले हुए हैं, खरबूजे के बीज डाले हुए हैं, इसकी वजह से। अब हम इसमें पनीर डाल देते हैं। पनीर मैंने इस इस तरह से क्यूबिकल में काटा हुआ है, आप चाहें किसी भी शेप में काट लीजिए। ये देखिए, एक बाउल भर के मैं पनीर का डाल रही हूँ और इसको बिल्कुल हल्के हाथों से चलाते हुए इस तरीके से इसमें थोड़ी देर के लिए, दो मिनट के लिए आप इसको ऐसे ही छोड़ दीजिएगा, ढक दीजिएगा कि मसाला इसके अंदर चला जाए बिल्कुल। दो मिनट के लिए हम इसको सिम गैस के ऊपर ढक देते हैं। ये देखिए, दो मिनट हो गए हैं, कुकर का ढक्कन हटाते हैं। ये देखिए, मसाला इसमें अच्छे से चला जाता है पनीर में इस तरीके से रखने से। ज़्यादा मत हिलाइएगा और हल्के हाथों से हिलाइएगा इसको। अब इसके अंदर आप अपने टेस्ट के अनुसार थोड़ा सा पानी डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे, थोड़ा सा पानी डालेंगे। आप चाहे तो बॉइल्ड वाटर भी डाल सकते हैं इस स्टेज पे। अब इसको तेज गैस करके उबाला दिलवा लीजिए। इसको ढक देते हैं, जल्दी उबाला आ जाएगा। ये देखिए, बॉयल आ चुका है, इसको हिला देंगे। अब इसके अंदर मैं एक बाउल भर के मटर के डाल रही हूँ, बॉयल करके डाल रही हूँ मैं। आप चाहे तो बॉयल डाल लीजिए, आप चाहे तो कच्चे भी डाल लीजिए, लेकिन मैं रिस्क नहीं लेना चाहती। आप कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। और इसी स्टेज पे मैं इसके अंदर नमक डाल दूँगी। नमक आप टेस्ट अनुसार डाल दीजिए। मैं वन टेबल स्पून और थोड़ा सा और डाला है मैंने, आप टेस्ट अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं नमक। अब हम इसको एक सीटी लगने के लिए रख देंगे, फिर ठंडा होने पे खोलेंगे। ये देखिए, पनीर के अंदर अच्छे से मसाला चला गया है। अब एक सीटी लगने के लिए हम इसको रख देते हैं। बहुत जल्दी बन जाता है इस तरीके से। इस रेसिपी से आप बन, बना के ज़रूर ट्राई करके मुझे बताइएगा कैसा कैसा बना। एक सीटी लगाने के लिए अभी तो हम रख रहे हैं इसको। कुकर ठंडा हो गया, अब हम इसको खोलते हैं। देखिए, सिर्फ देखिए कितनी टेस्टी बनी है, देखने में अच्छी लग रही है। अब इसके अंदर ये देखिए, अगर आपको थोड़ा सा पतला लगे इस स्टेज पे तो इसको एक दो बॉयल दिलवा लीजिएगा। मुझे ठीक लग रही है कंसिस्टेंसी इसकी। अब इसके अंदर हम धनिया डाल देते हैं धो के काफ़ी सारा। ये देखिए, ये देखिए, अब हम इसको सर्व करते हैं। ये देखिए, बहुत इजी और बहुत अच्छे बनती है ऐसे। आप एक बार बना के ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे बताइएगा कमेंट सेक्शन में कैसा लगा। और मे, मेरे पेज को लाइक करना आप ना भूलिएगा। ये देखिए, गार्निश कर लेंगे। ये देखिए।
I hope आपको मेरी वीडियो और डिश दोनों पसंद आई होंगी। जाने से पहले वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मेरी वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।